में दिल्ली से लक्षमन स्वागत है आपका आज असी जी सवाल क्या है है अब यह है असी चौन्ट्रोल में है लेकिन कम नहीं हूलीं है पड़ि हुसा नी वम्र क्या है उस्विकल कियों शुगार कप से है यह शूगर तो पचात साथ यह उमर जो है अकतर सार है जी काफी पुराने पेशेंट हैं और आप बहुत कुछ जानते होंगे वैसे आपको बताना भी ठीक नहीं है लेकिन क्यूंकि आपके साथ लाखों लोग सुन रहा है इसलिए ही बताना जरूरी है कि शूगर वाले को पांच बार या उससे जादा बार गरम पानी पीना चाहिए और भोजन जो करते हैं वो अगर चार रूटी आपकी खुराक है तो दो रूटी खाया करें और छोड़ दिया करें चाया फिर दो तीन घंटे बाद फिर दो रूटी खा लें इससे भी शूगर कंट्रोल होती है अगर आ एक साथ नहीं तो दीरे दीरे करके चले पंदा पंदा मिट करके चल नहीं सकते हैं तो धूप में बैठा करें इससे भी शूगर कम होती है और एक जैतून का सिरका आता है जैतून का सिरका तीन चमश सुबा तीन चमश शाम पानी में मिला कर खाने के पश्चात आप पी लि जी आदावर साब, बता ये क्या सवाल है? अदावर साब, मेरी याइस वे उमर करी दूस्टेशन पहला है. मैं सुन रहा हूँ, आप बता ये. हाँ, तो उतार के श्लेबेस की प्रसामी है 2015 है. और वो करती है कि कमर के इसे पिछले साइड में लगता है जैसे डेर्टो के लोगा कोई बंधा हुआ है. मैं समझ गया है. आपके घर में वैस्तन टॉयलेट तो होगा जरूरूरू? यहां जी लगवा लिया, आपके बात तो हमने लगतार देखाई टीवी पर सोतों में करवा लिया. और वाला दाग बोद भी हमने लिया हुआ है ले लिया है ले लिया है कितने दिन से ले रहे हैं? तो अभी तक तो फाइदा शुरू हो जाना चाहिए? लेकिन कुछ ना कुछ फाइदा होना शुरू होगना चाहिए अभी तक? तो पूरा साब को ता भी चल रहा है. ठीक है. आपको तकलिफ काफी है और इसकी बरदाश आप करते हैं बहुत बड़ी तकलिफ है यह अच्छा आदा गिराम यानि समझ लिए दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम आप लिजए किसी भी तरह खाएं इसे यह गोलियां बना लें आदा आदा गिराम की या शेहद में मिला के खा सकते हैं शुगर नहीं है तो या किसी भी तरह यह आपके पेट में जाना चाहिए वैसे यह पांच से दस दिन में फाइदा शुरू करता है किसी किसी को तकलीफ बढ़ जाती है बढ़ गई है तब भी अच्छा है और कम होने लगी तब भी अच्छा है बढ़ जाती तो आप बहुत शिकायत करते हैं और यह गौन्त खत्म होने से पहले आपको राहत बादिया तो आप सारी बातों पर अमल करेंगे और बहुत जल्दी आपका फोर आएगा कि आपको फाइदा हो गया है अगले कॉलर है आजमगर से शौकत अली खान हमारे साथ स्वागत है आपका हालो जी शौकत जी आपको मेरी आवाज मिल पा रही है हालो मेरे साडू एक हैं जिनकी उमर साथ साल है वो साथी में जो आपकाम करते थे और खेतों में जाते थे मोटर बियुस्ता था बनाते थे वो बड़े बड़े खेतों में साथी में वहां से जो चिड़गा होता था किनिकल्स का उसका उनको ऐलर्गी हो गई और खासी जो थे महीना तब वहां बोदी में जेलते रहें और आये गाउं पे वहां के ऐलाज से फादा नहीं हुआ गाउं पे आये हुए हैं तो यहां भी आये हुए साल-देर साल हो गई लेकिन दा ़िस नहीं कोने है है तो अनको आपकान रहता है खुट पूल जैता कर्कान है तो उनको clicking है तो बहुत बॉक्त आपके मेरबानी हो जही जी-जी हाँ देखिए काफी पॉजिशन उनकी संजीदा है ऐसी ख्यार रखिए उनका और डॉक्टरों का भी इलाज छोड़े नहीं बिल्कुल भी एक वावमीन दवा मददगार दवा बताता हूँ घरेल नुसका भी नहीं बताता कभी आप नहीं बना पाएं माजून आहर केर एक चमश सुबा एक चमश शाम गरम पानी से दें और दिन में यह नहार मूँ और रात को सोते वक्त देनी है और दिन में कम असकम पांच बार गरम पानी पिलाया करेंगे तो उनको बहुत राहत होना मुम्किन है चलिए तो उनको बहुत राहत हो जाएगी ल ये पूरी टीम बैठी होती है दर्श को देखे समय यहाँ पर बहुत कम होता है कॉवलर्स बहुत Зथा होते हैं कोशिश यही रहती है कि सभी कॉलर्स से बात हो जाए हकीम साहब की क्यूंकि आप लोग शिकायत करते हैं कि हकीम साहब से बात करा दीजी और साथ ही साथ copy pen लेकर बैठिए दर्श को जिससे कि आप हर एक बात no down कर सके हर एक बात आप लोग लिख सके क्योंकि हम भी यही चाहते हैं कि आप लोग सेहत मन्द रहें जो लोग operation तक के लिए जाना चाहते हैं वो रुक जाएए और जो लोग अब दवायों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप लोगों का इस कारक्रम में हमेशा ही स्वागत है फोन उठाई यह नमर्स पर कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पर लगतार दिखाये जा रही है हकीम सब जैसे कि हमारे साथ एक कॉलर जुड़ी थी जिनने 50 साल हो गए 50 साल से उनको शुगर तो क्या इस बात में इतनी सचाई है कि जो शुगर का पेशेंट होता है उसको कभी भी हाट अटेक हो सकता है अधिके शुगर का दरसल अजीब मामला है जी शुगर जो है तीन चीज़ों पर वार करती है एक तो हमारे किड्डीज पर अच्छा शुगर भी वार नहीं करेगी तो जो हम उसके लिए दवाईयं लेते हैं वो वार करती है एक तो हमारे किड्डीज पर और एक हमारी दिल पर एक हमारी आँखों पर ये पहले शिकार होते हैं शुगर क तो अगर यूनानी दवाएं साथ में ली जाएं तो ये शुगर के वार से और उन दवाओं के वार से हम बच सकते हैं अक्सर आपने देखा हूँ कि मैं बताता हूँ कि एक आता है जैतून का सिर्का है इसका सबसे बड़ा काम इसकी जो नुखसान पहुचाना पहुचाती सबसे पहले ही उसे रोक लेती है किड्नी इसको खराब नहीं होने देती वरना कभी भी किड्नी खतम हो सकती है लीवर का बहुत खायर लगते हैं जैतून का सिर्का 3-3 चमच पीने वाले लोग बहुत आराम में रहते हैं और ना दिल पर कोई राज मिल पारिये हैं यहां नमस्क्त माडम जी नमशकार नमस्क्त से अदव अरचना जी बताएए क्या सहाल है अप का सर हमको थायराइड भी है, सुगर भी है, और प्रेसर भी है सर, अभी किद्नी का किद्नी मेरा 6.1 पर है सर, जी, जी, ब्लड प्रेसर, जी, थायराइड, जी, और किद्नी का प्रब्लम, जी, एक निसका बताता हूँ आपको, इससे आपका थायराइड, और किद्नी प्रब्लम में फाइदा होना मुम्किन है लेकिन पांच साथ महीने लगातार लेना होगा आपको याद रखें कि तीन सो ग्राम धनिया धनिये का दाना जो आप किचन में यूज़ करते हैं तीन सो ग्राम धनिया सो ग्राम मेथी सो ग्राम आमला आता है, सूखा हुआ आमला सो ग्राम आमला और तेड़ सो ग्राम इसमें मिलाईए गौन सफेद मौरिंगा याद रखें, ये बाकी तो चीजों को आपको पहचान है इसकी पहचान जरूरी है ये बहुत कलर्स में मिलते हैं, नकली होते हैं गौन मौरिंगा सफेद लेना है आपको सफेद गौन मौरिंगा तेड़ सो ग्राम इसमें मिलाकर पौडर बनाएं और एक चमच, चोटा चाय का चमच सुबह उस गोली के साथ जो डॉक्टर आपको देते रोजाना या उसके साथ या उसके बाद यह से पहले भी ले सकते हैं वो गोली भी खाएं और एक चमच शाम को रात को सोते समय गरम पानी से लें इसे आपके दो फाइदे तो होना मुमकिन है ब्लड प्रेशर के लिए लेसन खुब खाया करें जितना भी आप लेसन खाएंगे अधरक खाएंगे इतना आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल होना मुमकिन है गाज़ेबाद से अगली कॉलर है सुधा स्वागत है आपका जी मैड़ा नमस्ते सर्थ जी डोक्टर सुलिमान सर से बात करने हैं जी आदावर्स सुधा जी बताइए क्या सवाल है मेरे हाट में परेशानी है मेरी पल्स रेट तो बढ़ जाती है दो पर्चन है मेरे हस्मेंट की पल्स रेट कम हो जाती है तो आप और नुक्सा बताते हैं न निम्बू का राज और अधरक का रस्टन का वो मैंने निकाल लिया और मेरे को वो नहीं मिला है जैटون का सिर्का ठाजी की जब भी उत्री बनाना हो तो जैटुन का सिर्का सबसे पहले मा जाएं क्योंके ये चीज़ें खराब नहो जाए जैतुन के सिर्के में ये भी चलायियत है कि वह इन चीज़ों को खराब नहीं होने दिता और इसको अगर खराब नहीं हुआ हो तो फिरिज के हवाले कर दें नहीं तो ये खराब भी हो सकता है और जैतुन का सिर्का अगर कहीं नहीं मिले तो हमारे हेल्प्लाइन नंबर पर फोन करें उन बता देंगे आपके इस शहर में कहां पर मिल सकता है ये बहुत बड़ी दुकानों पर मिलता है ये हमारे हाँ भी मिलता है आप चाहें तो इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं दोनों लोग अगर इसे लेंगे तो दोनों को फाइदा मुम्किन है जी जैसे कि इन्होंने कहा कि इन्होंने अद्रक सिर्का निकाल के रखा हुआ है नीबू का भी इन्होंने रस निकाल के रखा हुआ है अद्रक का भी तो ये जो होते हैं हकीम साब हम सालों साल अपने घर में रख सकते हैं ये कभी खराब नहीं होते हैं वशरते हम इसमें सिर्का मिला दें फॉरन जी नहीं तो इसमें कोई किसी किसम की समयल आ गई या पपून दा सकती है लगिन सिर्के में इस अलायत है कि आप अगर सौ साल भी रखो तो किसी चीज़ को खराब नहीं हो ले देता है जी तो किसी तरिके का कोई कंटेनर नहीं कि इ चीज में उसको रख सकते हैं विशे चाहिए तो यह कि प्लास्टिक के बरतन में रखें या काच के बरतन में रखें काच का बरतन अब इतना बड़ा लोग रखते नहीं है जार में रखते हैं जी जी तो जार के बरतन में प्लास्टिक के बरतन में रखें तो फाइदा होना अगले कॉलर है नीरज हमारे साथ जमु कश्मीर से स्वागत है आपका हालो हालो जी नीरज जी बताएए कहां पे इन है कंदों में शोल्डर में कंदों में ओमर क्या है आपकी कंदों के दर्द के लिए एक exercise आपको हावाले करता हूँ और वो समझ लीजिए कैसे है ऐसे सीधा बैठे और ये ये आपको तीन मिनट रोजाना करनी है ठीक है और तीन मिनट ये वाली ऐसे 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 और अगर आपको मिल जाए गौंसिया असली तो सौ गिराम खरीद लें आदा गिराम सुबह नाष्टे के बाद आदा गिराम शाम को खाने के बाद पानी से दूस से यूस से जैसा आप चाहें लें थोड़ा सबर करें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है उतरा खंड से अ हां जी बताईए अपना सवाल करिये अगर अच्छा तो पहुंची आप तक या नहीं पहुंची अगर दवाई आप तक नहीं पहुंची है या फिर आपका यही सवाल है कि अभी तक क्यों नहीं पहुंची है तो हेल्प लाइन नमबर देखिए आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे चल रहा है आप तुरंत उस पर बात कर लिजिए तुरंत उस पर कॉंटक कर लिजिए आपकी पूरी-पूरी मदद की जाएगी परिशान बिल्कुल नहीं होना है क्योंकि वक्त लग जाता है दर्ष को डिमांग बहुत जपँकत जाद होती है तब या आप लोगों से एक क्ड़प लोगों नहीं मिल सकते है कुछ दिन का आप लोगों को इंतजार करना पड़ता है तो आपसे कहना चाहूंगी तुरांथ help line number पर आप बात कीजिए